हरियाणा में मिशन कर्मयोगी हरियाणा का आगाज हुआ है। मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने कहा कि यह कार्यक्रम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मिशन कर्मयोगी से प्रेरित है और इसी से प्रेरित होकर मिशन कर्मयोगी हरियाणा की शुरुआत की गई है। हरियाणा लोक प्रशासन संस्थान के माध्यम से कर्मचारियों के नैतिक प्रशिक्षण का इसके माध्यम से लक्ष्य रखा गया है। अब समय की भी मांग है कि हम अपने नैतिक व्यवहार, मूल्यों और सिद्धांतों को और भी सुदृढ़ करें।
हरियाणा दो करोड़ अस्सी लाख लोग, ये हमारी जनता, ये हमारी जनता केवल नागरिक नहीं है, बल्कि ये हमारा परिवार है। इसको हमको अपना परिवार मानना होगा और यदि हम अपने इसको परिवार मानेंगे तो हमारा इसके साथ संबंध जुड़ेगा और परिवार मान करके ही आखिर हम कर्म करेंगे तो निश्चित रूप से उसका लाभ मिलेगा। कर्मयोगी का अर्थ गीता में स्पष्ट लिखा है, कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचना। हम कर्म वो करें जो सेवा भाव से किया जाए, कर्म किसी अधिकार के साथ न जोड़ा जाए, तो इसलिए इस कर्म की व्याख्या की गई है। और निश्चित रूप से आखिर जब हम कर्म योगी की बात करते हैं तो ऐसे अभ्यास वर्गों में हमारी एक प्रकार की ट्रेनिंग होती है, हमारा एक प्रकार का यानी हमको भाषणों के माध्यम से, लेक्चर के माध्यम से सिखाया जाता रहा होगा। लेकिन ये इसका अर्थ नहीं है कि नैतिकता कोई ट्रेनिंग की या सिखलाई की चीज है। नैतिकता एक स्वाभाविक चीज है और एक स्वाभाविक चीज को केवल याद कराया जाता है, तो उस याद कराने के नाते से हमको इस नैतिकता के इस आचरण को सीखने के लिए अभ्यास वर्ग है।